गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। आज हम organisation of root apical meristem के बारे में स्टडी करेंगे। सबसे पहले हम रूट सिस्टम क्या है, इसके क्या-क्या फीचर्स हैं, इनके बारे में हम बिंदुवार अध्ययन करेंगे। हम सभी जानते हैं कि एंजियोस्पर्म्स प्लांट्स, जिसे हम हायर प्लांट्स कहते हैं, उसके दो इम्पोर्टेंट पार्ट होते हैं, जिन्हें root system and shoot system कहते हैं। रूट सिस्टम प्लांट्स का अंडरग्राउंड पार्ट है। एंजियोस्पर्म्स में रूट की उत्पत्ति एम्ब्रियो के रेडिकल के इलोंगेशन से होती है। रूट सिस्टम प्लांट एक्सिस का डिसेंडिंग भाग है, जो पॉजिटिवली जियोट्रोपिक तथा नेगेटिवली फोटोट्रोपिक ग्रोथ प्रदर्शित करता है। रूट्स में नोड्स तथा इंटरनोड्स नहीं पाए जाते हैं। ये नॉन ग्रीन होती है, अर्थात इनमें क्लोरोफिल नहीं होता, अतः ये नॉन फोटोसिंथेटिक होती है। टीनोस्पोरा की रूट इसमें एक्सेप्शन है, क्योंकि उसमें क्लोरोफिल पाया जाता है और वो फोटोसिंथेटिक होती है। रूट्स, लीव्स, फ्लावर्स तथा बर्ड्स उत्पन्न नहीं करती। लेटरल रूट्स की उत्पत्ति एंडोजिनसली रूप से पेरिसाइकल से होती है। रूट के शीर्ष पर रूट कैप व यंग रूट की सतह पर यूनिसेल्यूलर रूट हेयर्स पाए जाते हैं। रूट में वेस्कुलर बंडल रेडियल होते हैं तथा इनमें प्रोटोजाइलम एक्जार्क कंडीशन में पाया जाता है। ऑर्गेनाइजेशन ऑफ रूट एपेक्स के बारे में जब हम स्टडी करते हैं तो इसके ऑर्गेनाइजेशन को स्पष्ट करने के उद्देश्य से निम्नलिखित चार थ्योरीज अलग-अलग वैज्ञानिकों के द्वारा प्रस्तुत किए गए हैं, जिनमें प्रथम थ्योरी का नाम है एपिकल सेल थ्योरी, द्वितीय थ्योरी का नाम है हिस्टोजन थ्योरी तथा तृतीय थ्योरी का नाम है हेबरलैंड थ्योरी और लास्ट थ्योरी का नाम है Korper Kappe theory. Root apex organisation का एब्रीवेटेड फॉर्म RAM है। जैसा कि पहले भी हमने पढ़ा था, शूट एपेक्स ऑर्गेनाइजेशन की जो एब्रीवेटेड फॉर्म थी वो एस ए एम थी। तो कभी-कभी छोटे क्वेश्चंस में पूछ लिया जाता है कि RAM की फुल फॉर्म लिखिए, इसी तरह से सेम की फुल फॉर्म लिखिए, और इन पर भी बड़े क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं और शॉर्ट नोट्स पर भी अलग-अलग थ्योरीज पर क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। तो हम यहाँ पर एक-एक थ्योरी के बारे में विस्तृत अध्ययन करेंगे। इसमें प्रथम थ्योरी का नाम है apical cell theory. Apical cell theory का प्रतिपादन नागेली ने 1885 में किया था। इनके अनुसार रूट एपेक्स केवल एक विभाजनशील टेट्राहेड्रल सेल से निर्मित होता है, जिससे संपूर्ण मूल की वृद्धि होती है। इसकी तीन विभाजनशील सतहें होती है। मूल गोप का निर्माण इस कोशिका की आधारी विभाजनशील सतह से होती है। वर्तमान एनाटोमिस्ट के अनुसार ऐसा मूल शीर्ष केवल टेरिडोफाइटा की मूलों के शीर्ष पर ही पाया जाता है। एक कोशिक मूल अग्रक एंजियोस्पर्म की मूलों में नहीं पाया जाता। इनमें विभाजनशील कोशिकाओं का एक समूह अथवा ऊतक पाया जाता है। अतः यह सिद्धांत सीमित महत्व का ही है। तो इस प्रकार यह जो थ्योरी है ये एंजियोस्पर्म में इनवैलिड हो जाती है, जबकि टेरिडोफाइटा में तो लागू होती है, इसलिए इस थ्योरी का सीमित महत्व ही है। इसलिए हम अगली थ्योरी के बारे में स्टडी करेंगे, उसका नाम है हिस्टोजन थ्योरी। इस थ्योरी का प्रतिपादन हैनस्टीन ने 1870 में प्रतिपादित किया। इसके अनुसार मूल शीर्षों का संगठन स्तंभ शीर्षों के समान ही तीन हिस्टोजन्स अथवा सुनिश्चित विभाजनशील तीन क्षेत्रों से होता है। इनके अतिरिक्त मूल में एक अन्य विभाजन क्षेत्र भी पाया जाता है जिसे कैलिप्ट्रोजन कहते हैं। यह कैलिप्ट्रोजन डिवीजन द्वारा मूल गोप को बनाता है। तीन हिस्टोजन को बाहर से भीतर की ओर क्रमशः डर्मेटोजन, मध्य में स्थित पेरीब्लेम तथा केंद्रीय भाग में स्थित क्षेत्र को प्लीरोम कहते हैं।
जैसा कि हम एस ए एम में भी स्टडी की थी इस थ्योरी के बारे में, तो उसमें ये बताया गया था कि डर्मेटोजन से एपिडर्मिस और पेरीब्लेम से कॉर्टेक्स तथा प्लीरोम से वेस्कुलर टिश्यूज व पेरिसाइकल का निर्माण होता है। अगली थ्योरी जिसे हम हेबरलैंड थ्योरी के नाम से जानते हैं, क्योंकि हेबरलैंड ने इसका प्रतिपादन किया, अतः उन्हीं के नाम से इसे हेबरलैंड थ्योरी कहते हैं। और यह थ्योरी 1914 में प्रतिपादित हुई थी। यह मोटे रूप से हिस्टोजन थ्योरी की ही पुनरावृत्ति है, केवल टर्मिनोलॉजी में परिवर्तन किया गया है। हेबरलैंड ने भी मूल शीर्ष में तीन विभाजनशील क्षेत्रों की उपस्थिति बताई तथा इन्हें प्रोटोडर्म, ग्राउंड मेरिस्टेम तथा प्रोकेम्बियम कहा। यह क्रमशः हिस्टोजन थ्योरी के डर्मेटोजन, पेरिब्लेम तथा प्लीरोम क्षेत्रों के समतुल्य है। नेक्स्ट थ्योरी जिसे हम कॉर्पर कापे थ्योरी कहते हैं, यह सिद्धांत शुप ने 1917 द्वारा प्रतिपादित किया था, जो ट्यूनिका कॉर्पस थ्योरी का ही पुनरावृत्ति है। कॉर्पर केपे सिद्धांत के अनुसार मूल शीर्षस्थ में दो प्रकार के कोशिका क्षेत्र संगठित होते हैं जो विभाजन तल में भिन्न होते हैं। दोनों ही क्षेत्रों की कोशिकाओं में प्रथम विभाजन अनुप्रस्थ तल में व इससे निर्मित दो में से एक पुत्री कोशिका में विभाजन लॉन्गिट्यूडिनल तल में होता है। द्वितीय लॉन्गिट्यूडिनल तल के विभाजन की स्थिति में दोनों क्षेत्र विभिन्नता प्रदर्शित करते हैं। मूल शीर्ष के परिधीय क्षेत्र की कई कोशिकीय परतों में अनुप्रस्थ तथा अनुदैर्ध्य विभाजनों की भित्तियों से इन्वर्टेड टी की आकृति बनती है। इसमें टी का ऊपरी सिरा मूल के अग्र सिरे के विपरीत दिशा में होता है। उल्टे टी वाले क्षेत्र को कॉर्पर कहते हैं। यह भाग ट्यूनिका के समकक्ष है। मूल शीर्ष का दूसरा केंद्रीय क्षेत्र होता है जिसे केपे अथवा बॉडी कहते हैं, जो कॉर्पस के समकक्ष हैं। केपे क्षेत्र की कोशिकाओं में दो विभाजन की भित्तियों से सीधे टी की आकृति बनती है। इनमें टी का ऊपरी सिरा मूल के अग्र सिरे की ओर होता है। यहाँ पर यह स्पष्ट करना उपयुक्त होगा कि मूल के अग्र सिरे को आधार मानकर टी की स्थिति निर्धारित की जाती है। जैसा कि पूर्व में उल्लेख किया गया कि कॉर्पर केपे सिद्धांत स्तंभ शीर्ष के लिए प्रतिपादित ट्यूनिका कॉर्पस सिद्धांत की ही मूल शीर्ष के लिए पुनरावृत्ति है। सारांश स्वरूप ये कहा जा सकता है कि मूल शीर्षों के संगठन के संबंध में अभी तक भी कोई अधिकृत व सर्वमान्य सिद्धांत उपलब्ध नहीं है। विभिन्न वादों के अध्ययन से यह तथ्य भी स्पष्ट हो जाता है कि मूल तथा स्तंभ शीर्षों के संगठन के बारे में पिछली आठ दशकों में किसी भी आधुनिक सिद्धांत का प्रतिपादन नहीं किया गया है। लेकिन फिर भी हम इन चारों थ्योरीज के बारे में विस्तृत अध्ययन करते हैं और इनके बारे में मूल शीर्षों के संगठन के बारे में बताया जाता है और ये चारों ही सिद्धांत मूल शीर्ष संगठन को स्पष्ट रूप से उल्लेखित करते हैं। अतः एग्जाम में जब प्रश्न आता है तो इन चारों सिद्धांतों के बारे में हमें बताना है। कभी छोटे प्रश्न में आ जाता है कि एपिकल सेल थ्योरी का प्रतिपादन किन वैज्ञानिक ने किया, तो उसका आंसर हमें नागेली बताना है। इस तरह से छोटे क्वेश्चंस, शॉर्ट नोट्स, किसी भी तरीके से क्वेश्चंस पूछा जा सकता है। इसलिए हमें ये चारों थ्योरीज मूल शीर्ष संगठन के सिद्धांत को स्पष्ट करने के उद्देश्य से अच्छी तरह से व्याख्यात करना है। तो आज हम RAM के बारे में विस्तृत अध्ययन किया। अगला जो टॉपिक होगा उसके बारे में हम यूनिट फर्स्ट के अंतर्गत ही vascular tissue differentiation, lateral roots differentiation, root hairs differentiation, cell fates and lineage के बारे में विस्तृत अध्ययन करेंगे। इस प्रकार हमारा यूनिट फर्स्ट पूर्ण होता है। जब हम ये तीनों लेक्चर अच्छी तरह से स्टडी कर लेंगे। धन्यवाद।